जो मूवी एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, उसका नाम पिनोकियो है। इस मूवी के शुरुआत में हमें एक बुजुर्ग इंसान दिखाया जाता है, जिसका नाम जपेटो है। वो एक कब्र को साफ कर रहा होता है, जो कि उसके बेटे का है, जिसका नाम कार्लो था। जपेटो ने अपने बेटे कार्लो को विश्व युद्ध के समय खोया था। अब कुछ साल पहले का सीन दिखाया जाता है, जिसमें कार्लो झूला झूल रहा होता है और आसमान में फाइटर जहाज उड़ रहे होते हैं। इसे कार्लो देख लेता है और अपने पिताजी के पास जाता है और उसे बताता है, तो जपेटो इग्नोर कर देता है और वहीं पर जापेटो कार्लो के लिए लकड़ी का जूता बनाता है, जो कार्लो को बहुत पसंद आता है। उसके बाद जपेटो कार्लो से कहता है कि अगर तुम झूठ बोलोगे तो तुम्हारी नाक लंबी हो जाएगी। फिर जपेटो कार्लो को कहानी सुनाकर सुला देता है। सुबह को दोनों चर्च के लिए जाते हैं। उस शहर के सभी इंसान जपेटो की बहुत इज्जत करते थे। फिर दोनों चर्च पहुंचते हैं और जपेटो चर्च की मरम्मत करता है। फिर कार्लो एक पेड़ के चिलगोजे को अपने पिता को दिखाता है, तो जपेटो उसे शाबाशी देता है और कहता है कि इसके सभी सेल अच्छे हैं। तो कार्लो कहता है कि मैं इससे एक ट्री ग्रो होते हुए देखना चाहता हूँ। तभी एक आवाज़ सुनाई देती है, जो कि फाइटर जहाज की होती है। तो जपेटो समझ जाता है और कार्लो को सामान पैक करने को बोलता है और जल्दी से चर्च के बाहर आने को कहता है। तो कार्लो पेड़ के चिलगोजे को भूल जाता है, तो चर्च में वापस जाता है। तभी वहीं पर एक बम जहाज से सीधा चर्च में गिर जाता है, जिससे कार्लो की मौत हो जाती है। फिर जपेटो कार्लो की कब्र के पास उस चिलगोजे को लगा देता है और रोज वहां पर आकर रोता है। इसके बाद धीरे धीरे बहुत साल बीत जाता है और वो पेड़ भी बहुत बड़ा हो जाता है। तभी कुछ समय बाद एक क्रिकेट यानी डिरा आता है, जो एक नोबालिस्ट होता है। वो उसी पेड़ के एक छेद में रहता है। वहीं पर जपेटो बैठकर रो रहा होता है और कहता है कि तुम मेरी दुआ क्यों सुन नहीं रहे हो। इसके बाद जपेटो को गुस्सा आ जाता है और पेड़ को काटने लगता है। काटने के बाद वो उसे घर ले जाता है और उस पेड़ की लकड़ी को काट काट कर अपने बेटे की कठपुतली बनाता है और कुछ बच जाता है। उसे कल पूरा करूंगा बोलकर छत में जा रहा होता है, पर वो फिसल कर गिर जाता है और वहीं पर सो जाता है। फिर एक एंजल आती है और उस कठपुतली में कार्लो का शोल को डाल देती है। फिर उस कठपुतली का नाम पिनोकियो रखती है और उस क्रिकेट को उसकी हेल्प करने को बोलती है, जिसके बदले उसे एक मनचाहा वरदान मिलेगा। तो क्रिकेट हेल्प करने के लिए मान जाता है। सुबह होती है, जपेटो को घर के ऊपर से आवाज़ आती है। फिर जपेटो ऊपर जाकर देखता है तो वो चौंक जाता है। फिर चर्च जाने का टाइम हो जाता है, तो जपेटो पिनोकियो को बंद करके चला जाता है, पर पिनोकियो दरवाज़ा तोड़ देता है और उसके पीछे चला जाता है। जब वो चर्च पहुंचता है तो उसे देखकर वहां पर बैठे सभी लोग हैरान हो जाते हैं और वहां के प्रीस्ट उसे निकल जाने को कहता है। तो जपेटो ये एक कठपुतली है कहता है, पर पिनोकियो में एक लड़का हूँ बोलता है, तो उसकी नाक बढ़ जाती है, क्योंकि झूठ बोलने से नाक बढ़ती है। फिर जपेटो उसे घर ले जाता है और उसकी नाक को ठीक करता है। फिर उसके घर में मेयर और प्रीस्ट आते हैं। मेयर कहता है कि ये समाज के लिए खतरा है, तो जपेटो कहता है कि मैं इसे यहीं पर रखूंगा, कहीं नहीं जाने दूंगा। तभी पिनोकियो के पैर में आग लग जाती है। फिर जपेटो पिनोकियो को बचाने के लिए उसे पानी में डुबाता है। अब जपेटो और पिनोकियो काम के लिए जाते हैं। तभी वहीं पर एक बंदर होता है जो पिनोकियो को देख लेता है और अपने मालिक के पास जाता है। फिर उसे बताता है कि एक चलता फिरता वुडन बॉय है। ये सुनकर जादूगर बहुत खुश होता है और पिनोकियो को अपने साथ शामिल करने का प्लान बनाता है।
अगले दिन पिनोकियो स्कूल जा रहा होता है तो जादूगर स्कूल के पास आता है और पिनोकियो से कहता है कि मैं तुम्हें सुपरस्टार बना दूंगा। तो क्रिकेट पिनोकियो को मना करता है, पर पिनोकियो जादूगर के अग्रीमेंट पर साइन कर देता है और उसके साथ चला जाता है। वहां जाकर पिनोकियो अलाइव पपीर बनकर काम करता है। वो जादूगर पिनोकियो को यूज़ करके बहुत पैसे कमा रहा होता है। उधर उसके पिता जपेटो पिनोकियो को ढूंढ रहा होता है और ढूंढते ढूंढते वो पिनोकियो के पास आ जाता है और उसे ले जा रहा होता है। तभी रोड पर पिनोकियो को एक ट्रक टक्कर मार देता है, जिससे पिनोकियो मर जाता है। आगे की story के लिए कमेंट करें।